हेलो गाईज, स्वागत आपका मेरी यूट्यूब चैनल स्टेरी विद अमनकुल में आज हम लाए हैं शिक्षा निदिशाली रास्य रास्दानी शेति दिली की कारे परतेक नमबर 16 जो की क्लास 8 की यानि 8 की है, विशे आपका गड़ित है अज हम पढ़ेंगे वर्ग और वर्ग मूल चैप्टर तो इस प्रिये विदार्टी इस वर्ग संख्याओं की विशेशता के बारे में जा रहेंगे तो इनकी विशेशता क्या होती है आपको इस वर्ग शीट को पूरा देखेगा, इस वीडियो को पूरा देखेगा आपको अच्छे से समझा जाएगा की वर्ग संक्याओं की विशेशता क्या होती है तो दीए गए सारने को ध्यान पूरावक अवलोकर करें तो आपको यह सारने और यह च्छे से देखनी है तो आपको ध्यान से देखनी है 1 का स्क्वाइर 1 होता है तो पहले हम स्क्वाइर देख लेते हैं 2 का स्क्वाइर 4, 3 का स्क्वाइर 9, 4 का स्क्वाइर 16, 5 का स्क्वाइर 25, 6 का स्क्वाइर यानि 6 का वर्ग 36, 7 का वर्ग 49, 8 का वर्ग 64, 9 का वर्ग 60, 10 का वर्ग 111 का वर्ग 182 क तो आपको उनिस तक के वर्ग दिया गए इस वक्षिट में तो आप इन्हें ध्यान से देखेगा जो अब का वर्ग संख्या के 21 ठान पे जो आपको नमबर दिया गया है जो आपका वर्ग आपको आपको आप देख सकते हैं चार चार आपका क्या है चार आपका एक विशम संख्या और छे भी आपका विशम संख्या है तो जब हम देखेंगे कि अगर हम चार का वर्ग करेंगे तो जो हमारा अंसर आएगा 16 उसमें हम इकाई का स्थान देखें तो वो भी हमारा विशम संख्या ही होगी ऐसे हम 6 का देखेंगे तो 6 भी हमारा विशम संख्या ही होगी ऐसे हम 8 का देखेंगे तो ये भी हमारा विशम संख्या ही होगी ऐसे हम दस का देखें, बारा का देखें, ऐसे हम किसी भी नंबर का देखें, तो उसका जो वर्ग आएगा, वर्ग संख्या आएगी, वो भी विश्म संख्या ही होगी, और जो संख्या का होगा, जैसे आप थ्री ले सकते हैं, तीन ले सकते हैं, उसका संख्या संख्या संख्य ही होती है तो आपने देखा कि संसंख्या का वर्ग संसंख्या ही हुई और विशंसंख्या का वर्ग विशंसंख्या ही हुई तो यह पैटन सभी संख्या के लिए लाग होता है यह जो आपका पैटन है यह सभी संख्या के लिए लाग होता है एक के लिए नहीं होता है सभी के होता है तो दिए गए सार्दि को आपको दुबारा अभ्लोकन करके देखना अच्छे से द्यान से देखना तो यह वाली भी तो यह पटीक पहली विशेष्टा है तो आपको कुछ कोशन दिए गाए धिक स्थानों को भरें तो 31 का रखा गतीक का रखा रहे तीन वर्ग आतों आप 57 का वर्ग लिखेंगे 5 toки जाएसाएस्यंक तो इन का आयगा 3249 साथ 5 का बघेंगे एकोल में 57 गुणा 57 तो यह आपका आगा 3249 सो ऑं क्षाईस्य आप करते हैं 64 का वर्ग आप लिखेंगे 4096 यानी 4096 तो आप 64 का वर्ग करेंगे 64 गुड़ा 64 तो आपका अंसर आजाएगा 4096 यानि 4096 तो यह आपका विशेश्टा थी एक तो यह आपको एक कोशन ही दिया गया था और विशेश्टा आपने कर लिए दूसरा आपका देगा है किसी संक्या के अंत में जितने शुन्य होते हैं तो वर्ग करने पर उस संक्या के अंत में दुगना शुन्य हो जाते हैं तो यह आपने एक विशेश्टा पढ़ी यह आपकी दूसरी विशेश्टा है कि अगर हम कोई संक्या ले ले उसका अगर हम वर उसके एकाई स्थान पर आघाए का आघपकल करें तो 49च रेगा है सिंसी हम 2 चिंदेर चाहना होइं दो इसे हम तीन का करेंगे तो नौ वह जाएगा और जो दोस्ट हो खार सिरह है आठ का करेंगे ऐसे शुञ आपका करेंगे चौह सट सॉट को जानतें दो वह संक्या की बीच में कितनी संक्या है प्राकстर संक्या जो वर्ग नहीं होती है वो आती हैं तो आप देखेंगे तो first example देखेंगे तो करमागत वर्ग संक्या का अंदर हम निकालेंगे तो हम 0 1 में से 0 को माइनस करेंगे और माइनस करेंगे फिर 1 हम तो हम फिर 1 माइनस करेंगे क्योंकि हमें किसी संख्या का अंतर करना है तो हम इसलिए दुबारा माइनस करते हैं तो 1 में से 0 माइनस करेंगे तो 0 ही आएगा और 0 में से 1 माइनस करेंगे तो जीरो ही आएगा तो हमारा जीरो और वन के बीच में कोई संख्या ही नहीं है तो हम जीरो ही आएगा अंसर फिर हमारा एक का स्क्वार हम वन का स्क्वार हमारा एक का वर्ग हो जाएगा एक की हो जाएगा और दो का वर्ग हो जाएगा चार तो एक और चार के बीच में आप को फिर खटा देंगे क्योंकि हमें कर्वागत संक्या का बग निकालना है तो चार में से के आप 3 वजा 5 में से क्या दो बजा तो हम जानते हैं कि एक और चार के बीच में 2 संक्या आती है तो हमारा आंसर भी दो आएगा ऐसे आप दूसरा करेंगे चार और नौ के बीच में आपको संग्या तानी तो हमें पदर चार संग्या आती है तब भी हम करके देखें कि तो चार हमारा दो का स्कोर है और नो हमारा तीन का वर गए तो दो का वर गए और तीन का वर गए तो हम 9 में से हम 4 को घटा देंगे 9 में से चार गया 5 पांच पिसे गया 54, तो हमारा अंसार 4 यह आएगा और हम देखेंगे 9 और 4 और 9 के बीच में कितनी संग्य है? हम देख सकते हैं 5, 6, 7, 8 तो ये 4 संग्या 4 और 9 के बीच में तो ऐसी आपका लास्ट वाला भी है और उपर तो आप इसे कर लेंगे अच्छे से आपको इस टेबल में कुछ नहीं करना है आपको बस यह आज इस आपको अपने कॉपी में नोड़न करना है और इसे समझना है तो आओ संख्या के साथ खेले तो आप कुछ कुछ राण सर कर संख्या के स्थान के अंग को लिखें आपको इकाई की स्थान के अंक को लिखना है तो आपको 70 नहींगत सब्सक्राइब कर दिया गया हमें तो हमें पता है नौ का स्क्राइब क्या होता है एक तो आपका आइसर आ जाएगा एक तो आप आप लिख देंगे फिर आपका 47 तो 7 का स्क्राइब इस हे ऐक है तो आपका 9 आजाएगा गानी Wire का स्क्राइब का स्क्राइब आप बता देंगे 25 होता है ट्विटिवव का इका इस Ambassador क्या है पाइव है इटी सिक्स का आपका क्या होता है six का स्क्वार हो जाएगा 36 तो हमाद six ही आ जाएगा तो आपका आ जाएगा अंसर में वन नाइन फाइव सिक्स तो आपके अंसर हो जाएगे पर्स कोशन के सगेंड कोशिन देखते हैं, इनके बीच के बिना 1500 वाली संख्या को लिखे, तो आपको इनके बीच में जो 16 और 25 के बीच में बिना वाली संख्या को लिखना है, यानि आपको नॉर्मल प्राक्रितिक संग्या होती होने लिखना है तो आप इस कोशन के अकॉर्डिंग करना है जो आपको टेबल दी गई थी उसके अकॉर्डिंग करना है तो आपको 25 में से 16 माइनस कर देंगे तो किता आजाएगा और फिर आप वैनस से फिर माइनस कर देंगे क्योंकि हमें करमागत संग्या का वर्ग का अंतर निकालना था तो आप 25 में से 16 माइनस कर देंगे 9 में से 1 माइनस कर देंगे तो आप अगा आजाएगा 8 तो आप देखेंगे 16 और 25 के बीच में 8 संग्या है तो आप इसका देख भी सकते हैं, 17, 18, आपको 25 देखना है, 19, 20, 21, 22, 23, 24, तो बस 24 सकी लिखना है क्योंकि हमें 25 गिवन है, तो आप देखेंगे कि 8 संक्या है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो यह आपके 8 संक्या है, तो यह हमारा आंसर सही आ है, सकीन कोशन है आपका 25 और 36 के भी लिखना है, तो 36 मेंचे आप 25 को माइनस करेंगे, फिर 1 से माइनस करेंगे, 23 मेंसे पच्छिस को गया, 11 मेंसे एक माइनस करेंगे, तो 10 बचा, 25 और 36 के विश्वा वैज दस ला शरक गया आ आप इसे करके भी देखेंगे, 26, 27 तेज़ा है, 56 क्या हम 25 के आगे से देखेंगे, 27 28 29 30 31 32 34 35 तो हम देखेंगे कि यह दस संक्या है तो एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस तो यह हमारा अंसर सही आता है यह दस है तो आपके आज के वक्षीट कम्प्रीट होती है इसे अपने सभी दोसे के साथ शेयर करिए और आप पहले की वक्षीट जरूर देखेगा अगर आपने नहीं देखे तो आप जरूर देखे इससे आपको जो आपका वर्ग और वर्ग मूल चाप्टर है वो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा और मेरे चानल को सब्सकाइब कर दे आपको जो आपकी हिंदी की सब्सक्राइब कर इस वीडियो को लाइक कर दे और सभी दोस्तरा शेयर करें थांक्स पूंब वाच्छे निट्यूब बाइबे गाईज